Hello friends, आज मैं आपको poetry 2010 की movie explain करने वाल हूँ ये movie एक grandmother की बारे में है, जो poetry करना चाहती है पर उसके family में जो crime होता है, उससे वो भाग नहीं सकती एक जबर्दा statement के साथ ये movie execute होती है, तो चलिए शुरू करते है movie start होती है, और हमें एक नदी दिखाई गई है नदी के किनारे पे कुछ बच्चे खेल रहे होती है वो जब नदी में देखते है, तो वहाँ एक लड़की की body तेर रहे होती है इसके बाद नेक सिन में हमें जो grand mother है, वो दिखाई गई है हमारे main character का नाम मिया है यह hospital में बेटी होती है यह doctor के पास आती है, तो इसके शिकायत होती है कि इसका हाथ दुख रहा है doctor से बात करते करते, उसे एक शब्द याद नहीं आता doctor इसके लिए concern हो जाता है, कि अगर इसे कोई भी word याद नहीं आ रहा होगा तो यह बड़ी बिमारी हो सकती है उसके लिए टेस्ट अगराव हो मंगवाता है मिया के आम के लिए doctor कहते है कि थोड़ी exercise करनी चाहिए hospital से मिया जब भार आती है, वहाँ एक औरत रो रही होती है नदी में जो लड़की मिली थी, यह उसकी ही मदर है यह लड़ी और मिया का grandson, यह दोनों एक ही school में पढ़ते थे मिया को अब यह पता जल जाता है मिया hospital से निकल के अपने job पर आ जाती है एक बहुत बुड़ा आदमी होता है, जिसके care वो रखती है इसे वो नहलाती है, इसके सब वो काम करकर वहाँ से जाती हुई हमें दिखती है जाते-जाते इस आदमी को बदा कर जाती है, तो यह आदमी उससे रोकने वाला होता है पर वो कहती है, यह बुढ़ा आदमी फिर उसे पास बुलाता है उसे as a bonus बहुत सारा पैसे देता है मिया जहाँ काम करती है उसके नीचे ही grocery shop होता है यह जो grocery shop है यह इस old man की daughter-in-law चलाती है मिया daughter-in-law से कहती है कि यह old man ने मुझे बहुत सारा पैसे दिया है daughter-in-law कहती है कि तुम्हें वह बहुत ही पसंद करता होगा वह अन्हाँ किसी को भी पैसे ने देता मिया जब घर पर आती है बहुत सोर से गाना चल रहा होता है गाना चला कर उसका grandson सोय हुआ होता है कुछ गलत है ऐसा मिया को लगता है और उससे पूछती है और वो कुछ भी नहीं बताता मिया के grandson का नाम जॉंग है जब रात होती है तो जॉंग खाना खा रहा होता है तब मिया उससे पुछती है मैं तुमें बहुत सारे call लगाये थे तुमने क्यों नहीं उठाये थे जॉंग कहता है कि मेरा mobile खराब है मिया उससे पुछती है कि आज जो लड़की मर गई थी तुमारे क्लासरूम में है तुम उसे जानते होगे जॉंग कहता है वो मेरे क्लासरूम में थी पर मुझे उसका नाम भी नहीं पता था मिया को exercise की जरूरत है इसलिए मिया और जॉंग ये दोनों रात में badminton खेलते है जॉंग को अपने friends का call आजाता है और रात में ये अपने friend के साथ ये निकल जाता है next scene में हम देखते है मिया जो थी है ये cultural center में आती है इसे poetry का class करना होता है जब वहाँ पोशती है वहाँ की secretary कहती है कि हमने पूरी admission feel कर ली है मिया कहती है कि और कुछ नहीं हो सकता उसे करना ही होता है तो इसलिए अब ये इस class को join कर लेती है मिया class में बेटती है poetry सिखाने वाला professor जो होता है उसके हाथ में apple होता है वो सब से कहता है कि आपने कितने बार apple देखा होगा life में पर कभी भी आपने really apple नहीं देखा है जब आप apple देखोगे उसके बार काईया आप देखोगे उस पर जैसा light आ रहा है उस पर जो freckles से बहुत सारी चीज़े आपको दीख जाएगी इस तरह से आपने कभी भी apple को नहीं देखा होगा वो उन सब को फिर exercise देता है उन सब को actual में चीज़े जो होती है वो देख कर आने होती है प्रोफेसर कहता है जब भी तुम चीज़ों को सही तरीके से देखोगे तो poetry अपने आप आ जाएगी मिया घर पर आती है और यही exercise करने लग जाती है थोड़ी दिन में उसका grandson आता है और अपने बहुत सारे friends को लेकर आता है यहाँ उनके एक secret meeting चल रही होती है नेक्स दिन मिया वराणे पर बैठ थी है और पेड को देखती है पेड को वो पहली बार देख रही है इस तरह देख रही होती है उसे फिर एक call आता है जो उनके फ्रेंड के parent का यह call होता है मिया घर थी है मेरी poetry class है यह खतम करकर हम मिल सकते है जो यह poetry class खतम हो जाती है तो अब यह parent वहाँ आय हो होता है यह parent फिर मिया से पोचता है क्या तुम poetry कर रही हो मिया कहती है कि मैं सिर्फ classes वेकरा ले रही हूँ वो फिर कहती है कि मैं हमेशा से poetry करना चाती थी मेरी बेटी थी वो भी मुझे कहा करती थी कि तुम यह poetry सीखनी चाहिए मुझे कभी वक्त ही नहीं मिला जब वो छोटी थी उसके teacher ने भी उसे inspire किया था पर अब 50 साल बात जब उसने poetry glass का poster देखा तो अब उसे इसे pursue करना था यह parent फिर मिया को एक hotel में लेका राता है यहाँ और भी चार लोग होते है यह जो बात करना चाह रहे है यह beer विगरा मंगावकर postpone कर रहे होते है तो इन्हों से एक बोलता है कि हमें जल से जल इस पर बात करने चाहिए फिर जो matter है यह सब को समझाते है जो लड़के river में मिली थी उसने suicide कर ली थी इसने suicide 6 लड़कों की वज़े से की थी वो सब मिलकर इसका बहुत से रेप कर रहे थे अब वो सेहन नहीं कर पाई इसलिए उसने suicide कर ली थी यह parent कहता है यह जो छे लड़के थे उन्होंने confession कर लिया है और यह जो छे लड़के होते है यह इन parents के इस son होते है यानि कि मिया का grandson जौंग भी इसमें शामिल था पिछले sin में हमने देखा था कि जौन अपने friend के साथ beating कर रहा है यह वही problem वो face कर रहा है यह parent फिर बोलता है कि इतना ज़्यादा mentor हमें यह बंड़न नहीं देना चाहिए पुलिस और लड़के की जो मदर है इनसे हमारी बातचीत बहुत ही सही चल रही है हम पैसे देखकर यह settlement कर सकते है यह सब बात वो कर रहे होते है तो यह मिया वहाँ से चली जाती है बहार जाकर लाल फूल होता है जिससे वो देखने लग जाती है यह parent फिर उसके पास आता है मिया कहती है यह जो लाल फूल है यह bird represent करते है और यह जो फूल होता है यह shield की तरह होता है यह भी उसे कहती है इसका मतलब है यह जो वहाँ गलत हुआ है पर इन सब को यह shield कर रहे है रात में जब वो घर आती है तब जॉंग वहाँ होता है जो सब चीजे हुई है, जॉंग को इससे कुछ भी फ़यक नहीं पड़ रहा मिया भी उसे कुछ भी बोल नहीं रही जब जॉंग स्कूल के लिए बाहर निकल जाता है तो मिया उसके रूम में आती है उसका म्यूजिक चल रहा हता है उसे बन करना आता है तो यह बन नहीं कर पाती है बहुत डिस्टर्ब हो जाती है इसकी चीजे भी यह ढूंटे है यह उसे कुछ ना कुछ तु मिल जाए मिया को फिर से पैरेंस का कॉल आता है और इनकी मीटिंग हो रही होती है यह सब डिसाइड करते हैं कि सबने मिलकर 30 मिलियन वान दे दी है तो यह मदर कुछ भी नहीं करेगी यह सही से डलमेंड आमाउन होगा इस पर यह सब एगरी करते हैं मिया घर जाते वक्ट चर्च में जाती है चर्च में जाने के बाद उसे कुछ स्कूल गर्स दिखती है वो मिया को नोटिस करती है मिया को लगता है कि यह जौंग को जानती है और मुझे भी पहचानती है उसे गिल्टी महसूस होता है और वहाँ से वो चली जाती है फिर वो अपने जॉब पर हमें दिखाई गई है और मैन का वो खैल रखती है उसे नहे लादी है और सब काम उसका कर देती है यह जो और मैन होता है उसे पूछता है कि आज क्या हुआ है तो स्माइल नहीं कर रही मिया जो होती है यह हमेशा बात ही कर दे रहती है और इसका नेचर बहुत ही अच्छा होता है मिया कहती है कि मुझे लोग कहते थे कि मुझे ज़्यादा स्माइल नहीं करना चाहिए वरना आदमियों को गलत सिंगनल जा सकता है यह कहकर वह बात टाल देती है यह ओल मैन भी इस पर हसने लग जाता है मिया फिर ओल मैन के घर पर ही शावर लेने लग जाती है शावर में रोने लगती है यह उसके साथ जो भी हो रहा है इसलिए उसके बहुत बुरा लग रहा है ओल मैन भी यह पैचान लेता है और बाहर ही आवास सुन रहा होता है मिया जब घर पर आती है तो जॉंग टीवी देख रहा होता है वो सब मेस करता है और अपने रूम में चला जाता है मिया उसे फिर से बापस बुलाती है मिया उसे कहती है जो भी गंदेगी तुम नहीं की है यह तुम्हें ही साफ करनी है एसब साफ करकर वो अपने रूम में चला जाता है मिया से रहा नहीं जाता वो जॉंग के रूम में जाती और उसे पुछती है कि तुमने ऐसा क्यों किया है मुझे जवाब दो जॉंग ब्लैंकेट भेहन लेता है और मिया यह ब्लैंकेट उससे निकालने पाती इस्पिरेशन वो ढूंड रही है, जो लड़की मर चुकी है, वो इस स्कूल में थी, वो कहा कहा जाकर आई होगी, यह सब वो देखकर वंडर करती है, सिटी में एक जगा पर पोएट्री रीडिंग चल रही होती है, मिया वहाँ जाती है, वहाँ जाने पर बहुत सारी पोएट्री कर सकती हो, वो औरत उससे कहती है, कि पोएट्री करना यह एक फ्लो की तरह होता है, जब इंस्पिरेशन आती है, तब सब कवीता बहार आ जाती है, मिया कहती है कि मैंने भी बहुत ड्राय किया था, तो यह औरत कहती है, तुम्हें ट्राय नहीं करना है, जो फिल पिल्स लेकर आती है और मैन यह ले लेता है मिया जब इसको बात दे रही होती है तो इसका इरिक्षन हो जाता है मिया देखकर चीट जाती है वो कहती है कि जो पिल्स थी वो किसके लिए थी यो और मैन कहता है कि मेरी लास्ट विश है मुझे आदमी की तरह मैसूस करकर मनना है मिया कहती है कि अब अपने आपका ख्याल तुम खोदी रखो अब वो वहाँ फिर से नहीं आने वाली मिया को डॉक्टर ने उसके रिजर्ट के लिए बुलवाय होता है वो उसे पता चलता है कि उसे अलजाइमर है थोड़े दिनों बाद वो सब कुछ भूलने लग जाएगी वो हाँ डॉक्टर के पास फूल होते है वो कहती है यह जो फूल है यह पेंस ही मुलाइस करते है मिया जो भी सब एक्सप्रियेंस कर रही होती है यही उसे वर्ड में दीखता है वो अपने नोटबूक में लेती है जैसे टाइम पास होता है वैसे फ्लावर्ज भी फेड होते जाते है मिया फिर उस पैरन के पास आदी है उसे कहती है जो भी सब पैसे हमें उस मदर को देने है उतने पैसे मेरे पास नहीं है क्या तुम मुझे लोन दे सकते हो यह पैरन उसे मना कर देता है नेक्स दे मिया पोईटरी क्लास में जाती है पोईटरी क्लास में सब लोगों के जो ब्यूटिफुल एक्स्परियंस है वो यह जता रहे होते है मिया का जब टन आता है तो कहती है कि मेरी बड़ी सिस्टर थी जब भी मैं छोटी थी तो मुझे पुकारती थी और मेरे हेर्स को अच्छे से करती थी यह कोम करती थी जब भी हो मुझे पुकारती थी उस पुकार में प्यार था वो जब मेरे बाल सहलाती थी तो मुझे बहुत ही beautiful लगता था वो मुझे से बहुत ही प्यार करती थी मियाँ घर जाते वक्त river के पास आती है जहाँ इस लेटकी ने suicide की थी उस spot पर वो आ जाती है यहाँ एक rock पर बैठती है और वो ही सोचने लग जाती है वो जो feel कर रही है यह poetry में उतार नहीं पा रही वहाँ फिर बारिश आ जाती है वो बस लेकर जो old man था जिसके पास वो फिर से जाने नहीं वाली थी वो वहाँ आ जाती है उसने अभी हभी कहा था कि उसे फिर से beautiful महसुस करना है old man के पास आकर उसे pills देती है यह दोनों फिर intimate हो जुके है यह हमें दिखता है में जब घर पर आती है वहाँ एक reporter आयो होता है यह जो reporter होता है इसे settlement के बारे में जो भी सब हो रहा है इसके बारे में ज़्यादा कुछ पता नहीं होता पर इसका guess होता है तो मिया से बात करने लग जाता है मैं उसे बहुत सारी information देती है पर उसे फिर realize होता है इसे सच मुछ में कुछ भी पता नहीं होगा यह मुझे सिर्फ information निकल वालेगा इसलिए उसे वो दूर भागती है reporter को जो अभी सब information मिया ने दी थी इसकी वज़े से अब parents पर जादा ही pressure बढ़ चुका है parents ने मिया को बुला आता है मिया को वो सब कहते है कि जो mother है उसके पास तुम जाओ उसे कहो कि उसे कितने पैसे हम देने वाले है तुम औरत हो तो तुम औरत से अच्छी तरीके से बात कर सकती हो तुम जो भी अब सब कहोगे यह बहुत ही important होगा जोंके classmate का parent होता है अब मिया को जिस लड़की की family थी उसके पास वो लेकर आता है मिया वहाँ पोच्चती है घर पर जाती है पर वहाँ कोई भी नहीं होता उस लड़की की photo देखती है नेबर मिया को कहती है कि घर पर कोई नहीं है लड़की की mother जो है वो field पर कही है वो शाम तक आएगी मिया कहती है यह field में जा सकती हो अब उससे location मिल चुकी है तब वे खेतों में जा रही होती है जाते जाते एक बड़ा सा पेड़ उसे दिखता है और यहां बहुत ही sweet fall होते है यह जमिन पर पड़े होते है यह इसे खाती है और इसे बहुत ही sweet लगते है यह mother के पास आती है उससे कहती है कि आज मैंने apricot खाए और यह जाड़ से नीचे किर चुके थे एक नई life की तलाश में और कुछ beautiful बनने के लिए यह जमिन पर पड़े हुए थे मिया फिर mother से कहती है कि यह साल crops के लिए तो बहुत ही अच्छा होगा इतना अच्छा sunlight आ रहा है मिया जिस beautiful life के बारे में बात करती है यह इस mother की नहीं है वो reality में जी रही है पेट से फल गिरा तो यह उसका purpose है इसा उसे लग रहा है पर इसा कुछ भी नहीं है जो mother की life है यह difficult है यह real है मिया उससे कुछ भी बात नहीं करती है और वहाँ से चली जाती है पैरेंस को कहती है कि मैं उसकी mother से मिलनी पाई मिया फिर से poetry reading में आती है वहाँ एक police officer होता है जो लोग को हसाता है poetry करता है इसकी poetry इतने beautiful नहीं होती है और यह generally dirty भी होती है मिया की वहाँ जो friend होती है उससे कहती है कि poetry के meaning यह ही है कि यह beautiful हो पर इस आदमी की जो poetry है यह उतनी अच्छी नहीं है इसी इससे problem होता है यह सब फिर dinner करते है इस dinner में police officer को मिया की friend बुला थी है जो मिया ने कहा था वो सब कहती है police officer उसे apologize करता है police officer कहता है कि मुझे इतना सब कुछ इसके बारे में नहीं पता इस poetry class में मिया को जो teacher होता है उसे भी invite किया होता है वो यहाँ और एक poet को लेकर आता है जब यह सब dinner करने के लिए बैटते है तो मिया अपने teacher से गयती है कि आपने मुझे बताया था कि poetry उडने चाहिए पर ऐसा मेरे साथ नहीं हो पा रहा मिया के teacher के साथ और एक poet जो आया हुआ होता है यह दर्द में होता है यह बहुत यह drunk होता है और इसको इस पर believe नहीं हो पाता वो यह believe नहीं करता कि poetry fly करती है inspiration आ गई और आपने सब कुछ लिग डाला ऐसा कभी भी नहीं होता यह इस poet का perspective होता है हर poet अलग-अलग होता है और सब की process अलग-अलग होती है इस class के बाहर मिया होती है और वो रो रही होती है police officer उसके पास आता है उसे पुछता है कि क्या कुछ problem है next day मिया ने जो लड़की ने suicide कर ली थी उसकी photo अपने पास लाई होती है और वो लंच टेवर पर लग देती है यौंग वहा हाता है इस photo को देखता है पर उस पर ज़्यादा कुछ react नहीं करता अपने आप डीवी देखने लग जाता है यौंग फिर नीचे छोटी लड़कियों के साथ खेल रहा है यह हमें दिखता है जो भी सब उसने किया है इससे उसे कुछ फरक नहीं पढ़ रहा और अपने लाइफ का एंज़ाई कर रहा है इसा सब कुछ मिया देख रही होती है अब जो मदर थी उसके साथ सब बैरेंस की मिटिंग चल रही होती है यह दोनों एक दुसरी को जानते है यह वो जत्ता दे नहीं मिया वाहाँ से बाहर चली जाती है एक पैरेंट उड़ता है उसे पुछा है कि तुम कहा जा रही हो मिया केती है कि मैं पैसे नहीं दे पाओंगे इस पैरेंट केता है तुम पैसे देने ही पढ़ेंगे अगर तुने पैसे नहीं दी है तो यह settlement नहीं हो पाएगा यह बहुत ही बुरा हो सकता है मिया को पैसे देने ही पड़ेंगे मिया फिर हमें दिखती है ओल्ड मैन के पास हुआ जाती है उससे कहती है कि उझे 5 million यॉन चाहिए यह ओल्ड मैन उसे पुछता है किस के लिए चाहिए यह उसे कुछ भी बता नहीं रही होती है वो कहता है कि क्या मैं तुम्हें ऐसे ही दे दू मिया फिर उसे blackmail करती है वो कहती ही कि जो भी हमारे साथ हुआ था वो तुम्हारे family को में बता सकती हो वोल्मैन उसे पुछता है क्या तुम मुझे blackmail कर रही हो वोल्मैन के पास कुछ option भी नहीं होता इसलिए वो सब पैसे उसे दे देता है मिया यह सब पैसे parent को जाकर दे देती है घर आते आते यह उसे गेविंग पारलर में दिखता है उसे वहाँ से वो निकाल थी है और एक restaurant में लेकर आती है उसे उसका जो favorite pizza होता है वो वो खिला थी है वो फिर यॉंग को कहती है कि कल तुमारी मदर आने वाली है उसने बहुत दिनों से तुमें नहीं देखा है इसलिए उसे तुमें देखना चाहिए इसलिए मैंने उसे बुला लिया है जब ये दोनों घर पर आते है यॉंग की जो nails होते है ये बढ़ चुके होते है ये सब वो काट देती है यॉंग को फिर वो कहती है कि तुम अच्छे से आप बाद ले लेना जब तुम अपनी body clean रखोगे तब ही तुम्हारा mind भी clean रह सकता है रात में दोनों badminton खेल रहे होते है तो मिया का police friend यहा आ जाता है यॉंग को arrest करकर वो लेकर जाते है मिया उसके friend के साथ ही badminton खेलने लग जाते है इसका मतलब है यॉंग को उसने ही arrest कर वाया था यॉंग जेल में जाने से पहले उसे एक message वो दे कर गई है उसके जो body है उसे वो firstly clean करने है उसके बाद ही वो अपना mind clean कर पाएगा उसे अपना mind clear करना है और यह एक process है यह उसे कह कर जाती है रात में एक poetry लिखती है दूसरे दिन poetry class होता है यहाँ मिया नहीं आती उसके teacher को उसने जो poetry लिखी होती है वो देकर वो चली जाती है मिया की daughter घर पर आती है तो मिया उसे कही भी नहीं दिखती है जो मिया ने poetry लिखी थी वो हमें अब पढ़कर सुनाई जाती है इसमें लिखा होता है कि दिन भर आकाश में freedom के साथ birds गुमते है तो वो फिर से forest में आते है क्या वो तभी भी sing कर रहे होते है इसमें लिखा होता है जो confession में करना चाती हो क्या हो में कर सकती हो अब ए good bye कहने का time आ चुका है जो promises कभी भी खतम नहीं होते जो pair कभी मुकमल नहीं होता जिस तरह से shadows मिट जाती है इसी तरह से अलविदा लेने का आज टाइम है ये later जब चल रहा होता है तब जिस लड़की ने suicide कर ली थी वो लड़की हमें दिखाई गई है वो school में है ब्रिच पर जा रही है जहाँ उसने suicide की थी ये हमें दिखाई जाता है ये जो सब feelings है ये इस लड़की की और मिया की same है ये हमें दिखाई जाता है ये later फिर आके बढ़ता है इस later में लिखा होता है ये मैं सब के लिए pray कर रही हो आप सब को पता होगा कि मैं आप सब से कितना प्यार करती थी मैं आप सब को दुबाई देती हूँ और मैं dream करना start करती हूँ अब मैं सोने जा रही हूँ पर मैं फिर से light में उठूंगी ये जो सब कविता है ये heaven के बारे में अब हमें bridge दिखता है जिस पर लड़की है और अब ये कुदने वाली है मिया ने भी इस bridge से ही छलांग लगा कर suicide कर ली है मिया जो है ये heaven पर believe कर रही है उसका जो अंध है उसमें वो heaven में चली गई है ये वो believe करती है लड़की ने suicide कर ली थी पर ये बदल नहीं सकती ये लड़की एक अच्छे जगा भरे ये ही वो hope कर सकती है इस लड़की के लिए जो भी सब करना था तो मिया ने वो card डाला है इस लड़की को justice मिलना चाहिए तो अपने grandson को ही जेल में उसने डाल दिया है लड़की एक mother को उसके financial situation के लिए बहुत सारे पैसे मिलने चाहिए थे ये भी उसने ensure किया और उसने वो पैसे उसे दे दिये है हमें लग सकता है ये इसने suicide क्यों किये पर इसका जो भी सब उसे करना था वो एक कर चुकी है इसके grandson का education चल रहा था इसकी वज़े से उसके साथ वो रह रह रही थी ये अब कतम हो चुका है इसका grandson अब जेल में चला जाएगा और इसका अब कुछ point ने रहा वो एक poetry करना जाती थी last make करकर वो चली गई है मियाग को Alzheimer है और वो सब कुछ अब भूलने लग जाएगी जिस तरह से उसका nature है वो free है लोग से वो बात करती है वो रह करनी पाएगी अब उसके इस world में सब कुछ काम खतम हो चुके है तब उसने अब suicide कर लिए पर वो hopeful है कि वो heaven में जाएगी कोई इसके लिए ज़्यादा दुखी ना हो इसलिए वो सब को बता कर जाती है कि वो जा रही है अपनी मर्जी से जा रही है और सब के लिए वो दूबा कर कर जाती है यही movie खतम हो जाती है लास में मिया को जो भी सब सही लगा उसने वो कर डाला मरते वक्त उसे जो peace चाहिए था उसने खुद से बना लिया लड़की जो है वो एक अच्छे place में होगी या अपने मन में उसने डाल लिया है जिससे हो शान्दी से मर सकती है बहुत ही impactful यह movie थी आपको अगर यह वीडियो अच्छा लगाओगा तो please इस वीडियो को like कर दीजेगा मैं बहुत सारी movies लेकर आता रहता हूँ तो आप इस चैनल को subscribe कर दीजे और bell notification icon भी दबा दीजे यानि कि आप सबको बहुत सारी movies ही मिलती रहें हम फेश से मिलेंगे एक नई movie के साथ तब तक के लिए thank you और आप अपने आपका ख्याल रखिए